Hello student, welcome to my YouTube channel AK MtCourse. आज मैं क्लास नाइन्थ का chapter nine area of parallelogram and triangles का इंट्रोडक्शन बताने जा रहा हूँ। ठीक, तो क्लास नाइन्थ के हिसाब से अगर देखा जाए तो इसमें कुछ ज़्यादा इंट्रोडक्शन नहीं है, बस हमको एरिया मालूम होना चाहिए कि पैरेललोग्राम का एरिया कैसे निकालते हैं और ट्रायंगल का एरिया कैसे निकालते हैं। ठीक, और उसका रिलेशनशिप, मतलब पैरेललोग्राम और ट्रायंगल अगर एक साथ हैं तो उसका क्या रिलेशन होगा, बस ये तीन चीज़ आपको मालूम होना चाहिए क्लास नाइन्थ के हिसाब से। ठीक, आइए उसी चीज़ को हम जानते हैं। तो सबसे पहले हम जानेंगे एरिया ऑफ पैरेललोग्राम। ठीक, मान लीजिए अगर कहीं पूछ दिया कि Areas Of Parallelograms बताइए, ठीक, एरिया ऑफ पैरेललोग्राम, तो सबसे पहले आपको कोई सिंपली सा फिगर दिया होगा कुछ इस प्रकार से। ठीक, अब फिगर में कुछ नॉमिनेशन किया होगा ए बी सी डी। ठीक, इसका एरिया बताइए ए बी सी डी। ठीक, तो एरिया ऑफ पैरेललोग्राम होता है हमारा बेस इनटू हाइट। ठीक, तो आप देख रहे हैं तो यहाँ पास चार ठो बेस मिल जाएगा, एक प्रकार से ये भी बेस है, ये भी बेस है, ये भी बेस है, ये भी बेस है। अब आप सोच रहे होंगे कि कैसे बेस है। ठीक, तो देखिए कैसे और हाइट क्या होगी। ठीक, तो मान लीजिए हमारा ए बी है, ए बी को जब हम बेस बनाएंगे, ठीक, तो ऐसे कुछ प्रकार ऐसे आएगी एक परपेंडिकुलर या हाइट इसको आप मान सकते हैं। ठीक, यहाँ पास जो नाइन्टी डिग्री बनाएगा। ठीक, मान लीजिए अगर ऐसा कंडीशन है, ठीक, तो जिसमें ए बी हमारा क्या बेस है और ये हमारा जो डी पी है वो हमारा क्या है, एक प्रकार का हाइट है या एल्टीट्यूड बोल सकते हैं या परपेंडिकुलर बोलिए, एक ही चीज़ है। ठीक, तो अगर देखा जाए एरिया ऑफ इस पैरेललोग्राम ए बी सी डी का, तो क्या होगा, बेस मल्टीप्लाई हाइट, ठीक, या बेस मल्टीप्लाई एल्टीट्यूड यानी वही डी पी। ठीक, तो यहाँ पास हम क्या लिख सकता हूँ, बेस की जगह पे क्या लिख सकता हूँ, ए बी, ठीक, मल्टीप्लाई हाइट की जगह पे क्या लिखूंगा, डी पी। ठीक, चलिए अब मान लीजिए ऐसा ही आपको दे दिया जाए, मान लीजिए यहाँ पास दे दिया हमको इस बेस पे इसको बेस बनाया। ठीक, अब वैसे यहाँ पास भी तो बेस बना सकता है, यहाँ पास कैसे बेस बनाएगा, ठीक, तो यहाँ पास ऐसे कुछ करके ले जाएगा, ठीक, ऐसे कुछ करके ले जाएगा, यहाँ पास ऐसे 90 डिग्री बना देगा। ठीक, मान लीजिए, ठीक, 90 डिग्री बनाएगा तो 90 डिग्री जब यहाँ पास बनाएगा तो इसके लिए क्या हो जाएगा हमारा, इसके लिए बेस क्या होगा, बेस तो हमारा हो जाएगा हमारा बी सी हो जाएगा बेस, और हाइट क्या हो जाएगा, इसको मान लीजिए ए आर। ठीक, तो हमारा हाइट क्या हो जाएगा, ए आर हो जाएगा। ठीक, ए आर हमारा हाइट हो जाएगा। ठीक, तो सिंपली ऐसे आपको कुछ देगा जिसमें एक आपको पैरेललोग्राम देगा तो उसमें कुछ ना कुछ हाइट देगा। ठीक, और जो हाइट होगा ना वो यानी परपेंडिकुलर होगा, किसी ना किसी बेस पर टिका होगा, तो उस बेस और उस हाइट को मल्टीप्लाई आप जब करेंगे तो उस पैरेललोग्राम का एरिया आपको फाइंड हो जाएगा। ठीक है, ये हमारा पैरेललोग्राम का एरिया है। अगर बात की जाए ट्रायंगल की, ठीक, ट्रायंगल की, ठीक, तो ट्रायंगल मान लीजिए ऐसे कोई हमारा मान लीजिए ट्रायंगल है ए बी, ठीक, ए बी यहाँ पास क्या लिख देता हूँ मैं, एम लिख देता हूँ। ठीक, और देखा जाए एरिया ऑफ ट्रायंगल, ठीक, ट्रायंगल ए बी एम, ठीक, area of triangle A B M, ठीक। तो इसका जो होगा अगर बात की जाए एरिया, तो one by two base multiply height या एल्टीट्यूड या उसका परपेंडिकुलर। कैसे होगा देखिए, तो हमको तो वन बाई टू मिल जाएगा, ठीक, वन बाई टू तो हम खुद से लेंगे, मल्टीप्लाई बेस क्या होगा, ठीक, तो बेस वही होगा जहाँ पास परपेंडिकुलर गिरेगा। कैसे देखिए, मान लीजिए हमारा ए बी क्या है बेस, ठीक, तो परपेंडिकुलर कहाँ से आएगा, एम से आएगा, ठीक, ऐसे एम से पॉइंट तक आएगा, यहाँ पास ऐसे आएगा ना, ठीक। ध्यान दीजिएगा यहाँ पास मैं एक बार और ब्लैक से कर देता हूँ। हमारा ट्रायंगल ए बी एम में, ठीक, जो हमारा हाइट होगा क्या होगा, एम एम एन हो जाएगा, ठीक, एम एन क्या हाइट है, ठीक। तो हमारा जो एरिया ऑफ ट्रायंगल होता है one by two base into height, ठीक, one by two B H भी बोलते हैं, ठीक। तो बेस क्या हो जाएगा हमारा, ए बी हो जाएगा, ठीक, और हाइट क्या हो जाएगा, एम एन हो जाएगा, ठीक, एम एन, ये हमारा बेस हो जाएगा, ये हमारा हाइट हो जाएगा, एरिया ऑफ अगर ट्रायंगल की बात करें, ठीक। और यहीं पास हमको रिलेशन बोल दिया है कि आप बताइए पैरेललोग्राम और एरिया ऑफ ट्रायंगल का, area of triangle, area of parallelogram और एरिया ऑफ ट्रायंगल का रिलेशन, ठीक। आइए हम देखते हैं पैरेललोग्राम एंड उसका ट्रायंगल का, ठीक, ट्रायंगल का एरिया, ठीक, एरिया का रिलेशनशिप। तो, तो रिलेशनशिप में कुछ खास नहीं होता है। देखिए अगर कहीं भी पैरेललोग्राम दे दिया, ठीक, और पैरेललोग्राम का जो बेस है और ट्रायंगल का बेस है, अगर वो सेम बेस है, ठीक, ध्यान दीजिएगा, या कॉमन कहें। अब देखा जाए इसमें तो ए बी सी डी में जो हमारा पैरेललोग्राम का बेस है क्या है, ए बी, ठीक है, बेस तो ए बी ही है ना, और triangle, triangle A B M का जो बेस है वो भी ए बी है, मतलब बेस क्या है, कॉमन है। या अगर बात करें कि वो जो पैरेललोग्राम है और ट्रायंगल है वो दोनों सेम बेस पर है, अगर ऐसा कंडीशन आता है तो जो एरिया ऑफ ट्रायंगल होगा, जो एरिया ऑफ ट्रायंगल होगा, देखिए यहाँ पास अगर बात करूँ एरिया ऑफ ट्रायंगल, ट्रायंगल यहाँ पास ए बी एम जो होगा वो क्या होगा, one by two area of parallelogram, area of parallelogram हमारा ए बी सी डी का, मतलब जो ट्रायंगल, ठीक, ये हमारा area of triangle A B M है और ये हमारा पैरेललोग्राम है, ठीक। जो ट्रायंगल का एरिया होगा वो हाफ होगा पैरेललोग्राम के एरिया से, ठीक। ए बी एम जो होगा वो हाफ होगा इस ए बी सी डी के एरिया से, ठीक। ये हमारा रिलेशनशिप हुआ। या आप ऐसे भी कह सकते हैं कि इसको ट्रांसपोज करेंगे तो क्या आ जाएगा, टू मल्टीप्लाई हो जाएगा area of triangle A B M equal to area of A B C D, ये हमारा क्या है, पैरेललोग्राम है, ठीक। तो ऐसे भी आप कह सकते हैं कि ट्वाइस ऑफ ट्रायंगल, या ट्रायंगल में अगर हम दोगुना करें, या ट्रायंगल का दोगुना जो होता है ना वो पैरेललोग्राम के एरिया से इक्वल होता है, ऐसे भी आप कह सकते हैं। या इसको बोलते हैं generally twice of triangle is equal to area of parallelogram, ठीक, ये हमारा हो जाएगा। ऐसे भी आप कह सकते हैं। यहाँ पर दो कंडीशन होता है रिलेशनशिप बताने का, ठीक। तो यही आपको क्लास नाइन्थ के हिसाब से पढ़ना है और कुछ ज़्यादा नहीं पढ़ना है, ठीक। एक बार और बता देता हूँ, एरिया ऑफ पैरेललोग्राम और बोल दिया जाए ए बी सी डी के एरिया जो होगा, ठीक, आपको उसमें क्या दिया रहेगा, बेस दिया रहेगा। जनरली चार बेस होगा, अगर कहीं से भी परपेंडिकुलर खींच दे तो जनरली बात नहीं, यहाँ से भी डी से भी परपेंडिकुलर इस पर खींच सकता है, ठीक, जैसे भी खींच दे, यहाँ से भी खींच सकता है। उससे उसको उससे मतलब वो जो क्वेश्चन देने वाला रहेगा वो ये नहीं देखेगा कि हम कहाँ से खींच रहे हैं, ठीक, वो ये देखेगा कि हम दे क्या रहे हैं। वो देगा क्या आपको, एक आपको दे जाएगा परपेंडिकुलर और आपको एक दे जाएगा बेस, ठीक। अब वो एरिया पूछ देगा, तो एरिया क्या करेंगे, दोनों को मल्टीप्लाई कर दीजिए। परपेंडिकुलर मतलब क्या, परपेंडिकुलर यहाँ पर देखिए हाइट है, हाइट को आप क्या बोल सकते हैं, एक तरफ से एल्टीट्यूड ही बोल सकते हैं या इसको परपेंडिकुलर बोल सकते हैं। तीनों का मतलब एक ही है, ठीक, तीनों का मतलब अगर देखा जाए इसमें, अब देखिए ध्यान से यहाँ पास ए बी सी डी में, ठीक, हमारा जो डी पी है क्या है, एल्टीट्यूड भी है, हाइट भी है, हाइट है ना, और ये परपेंडिकुलर भी है इस पैरेललोग्राम का। तो इन तीनों में से अगर कुछ भी बोल देना, और जनरली ये आपको बहकाने के लिए एल्टीट्यूड ही बोलेगा, ठीक, ताकि आप थोड़ा कंफ्यूज हो, उससे आपको कंफ्यूज नहीं होना है, चुपचाप मल्टीप्लाई कर देना है। जब बेस और, और परपेंडिकुलर या हाइट का जब मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक, हाइट क्या है परपेंडिकुलर एल्टीट्यूड का, तो आपका एरिया ऑफ पैरेललोग्राम निकल जाएगा। और एरिया ऑफ ट्रायंगल का तो सीधी सी बात है one by two base multiply height, या एल्टीट्यूड ही बोल सकते हैं यहाँ पास, ठीक, या परपेंडिकुलर भी बोल सकता है, एक ही चीज़ है, ठीक। वो आपको कंफ्यूज करने के लिए बहुत चीज़ देगा, लेकिन आपको कंफ्यूज नहीं होना है। वहाँ पास आपको थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाना है कि हम हाइटें जो भी लेंगे ना, हाइटें लेंगे, ठीक, या वो आपको एल्टीट्यूड भी बोल सकता है, परपेंडिकुलर, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक। ये भी हुआ। रिलेशनशिप में क्या है कि देखिए एरिया ऑफ जो ट्रायंगल होता है, सीधे सीधे आप देख रहे हैं कि यहाँ पर जो ए बी सी डी में जो ट्रायंगल है वो क्या है, आधा है इसका, ठीक, आधा ही है, ठीक। जैसे मान लीजिए अगर देखा जाए इतना पार्ट को हम इतने पार्ट को अगर इधर सेटलमेंट करो तो यहाँ पास नहीं सेटलमेंट हो जाएगा, हो जाएगा ना, तो इधर तो बच गया ना, मतलब ये सीधे सी बात है जो ट्रायंगल है वो हाफ है इस पैरेललोग्राम के एरिया से, या अगर बोले तो ट्वाइस ऑफ अगर देखा जाए यहाँ पर तो इसको, इसका जब डबल करेंगे भाई, ट्रायंगल के एरिया को जब हम डबल करेंगे तब इसके एरिया से इक्वल हो जाएगा, ऐसे भी बोल सकते हैं। बस आपको क्लास नाइन्थ के हिसाब से इतना ही पढ़ना है और इसको क्लियर के साथ पढ़ना है, जो भी पढ़ना है उसको अच्छे से पढ़ना है और एरिया निकालने में बहुत मज़ा आएगा। एक बार अगर फॉर्मूला आपको याद हो गया तो एरिया निकालने में बहुत बहुत मज़ा आएगा, आपको कोई टेंशन ही नहीं लेना है इस चैप्टर में, ठीक। चलिए thank you. अगर वीडियो अच्छा लगता है हमारे चैनल AK MtCourse को सब्सक्राइब कीजिए।